हेलो बच्चों, तो भाई कैसे हो आप सभी? I hope सारे बच्चे एकदम अच्छे होंगे, एकदम बढ़िया होंगे और एकदम मस्त होंगे बच्चों। तो आप सबका बहुत बहुत स्वागत है बेटा PhysiCS WALLAH के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म पर और PW hindi medium के इस चैनल पर, जहां पर तुम्हारी class 10th की जो बोर्ड बूस्टर सीरीज चल रही थी उसमें हम आज की क्लास में एक बिल्कुल नए चैप्टर का one shot लेकर मैं आ चुका हूं, गणित के। ठीक है, चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर का नाम है तुम्हारा Circle बोले तो वृत्त। ठीक है, तो आज की क्लास में ये जो चैप्टर है इसके मैं आपको कॉन्सेप्ट रिवाइज कराऊंगा। जो थ्योरम है यहां पर उस थ्योरम को बच्चों मैं तुम्हें समझाऊंगा। और हम क्या करने वाले हैं, हम करने वाले हैं हमारे इस चैप्टर पर बेस्ड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ठीक है, तो काफी ज्यादा जरूरी सेशन और जरूरी क्लास ये होने वाली है, क्योंकि इस चैप्टर में से बच्चों अलग-अलग तरीके के क्वेश्चन आते हैं। ठीक, तो मैंने सैंपल पेपर के भी कुछ क्वेश्चन यहां पर रखे हैं, तो हर एक क्वेश्चन को बहुत आराम से और बहुत तमीज से सॉल्व करेंगे हम। ठीक है, तो बिना किसी देरी के, बिना कोई टाइम गवाए सीधा शुरुआत करते हैं क्लास की और आगे बढ़ते हैं बच्चों। ठीक है, इतने तुम मुझे जरा कमेंट सेक्शन में बताओ कि क्या हाल चाल है। अभी तक के जितनी चीजें हमने पढ़ी हैं क्या वो सबको समझ में आई हैं? अभी तक की जितनी चीजें हमने पढ़ी हैं क्या वो सबको समझ में आई हैं? बताओ जरा। हमारी जो पिछली क्लासेस हैं, पिछली वीडियोस हैं, वो तुम लोगों ने देखी होंगी, जहां पर मैंने वास्तविक संख्या, बहुपद, ठीक है, दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म, ठीक है, द्विघात समीकरण, हमारा समांतर श्रेणी, उसके बाद त्रिभुज, उसके बाद निर्देशांक ज्यामिति, उसके बाद त्रिकोणमिति, उसके बाद त्रिकोणमिति के अनुप्रयोग, ये सब पढ़ा है। क्या वो सबको समझ में आ गया था? चलो, तो आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं वृत्तों के बारे में कि भाई वृत्त क्या है। तो देखो, हम एक तो वृत्त के बारे में पढ़ेंगे कि वृत्त हमारा होता क्या है। सबसे पहली चीज कि वृत्त है क्या, किस चिड़िया का नाम है वृत्त। ठीक है, तो जो बेसिक नॉलेज है तुम्हारी उस चीज को एक बार हम रिकैप करेंगे, रिवाइज करेंगे। उसके अलावा दूसरी चीज, वृत्त से संबंधित कुछ परिभाषाएं जिनकी हमें जरूरत पड़ सकती है, वृत्त से संबंधित पद जिनकी हमें जरूरत पड़ सकती है। ठीक है, उसके बाद बच्चों वृत्त की जीवा पर आधारित कुछ हमारी क्या है, प्रमेय हैं जिनकी हमें, जो कि मेन टॉपिक है इस चैप्टर का मेन टॉपिक यही प्रमेय होने वाली है जो कि आज हमें पढ़नी है। दो प्रमेय केवल इस पूरे चैप्टर में, दो ही टॉपिक है और उन दोनों प्रमेय को ढंग से पढ़ के हम क्लियर करके समझ के उन पर बेस्ड क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। ठीक है, और लास्ट टॉपिक अपना वही महत्वपूर्ण सवाल, यानी कि महत्वपूर्ण प्रश्न। अब बच्चों इसमें कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी हैं और तुम्हारा कुछ सैंपल पेपर के क्वेश्चन भी है, तो बहुत ध्यान से, बहुत समझ के और बहुत आराम से पढ़ेंगे। तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं क्लास की और आगे बढ़ते हैं बच्चों।
तो देखो, हम वृत्त के बारे में एग्जाम्पल अगर लें तो ये सारी ही चीजें हमारी क्या है, वृत्ताकार है, ठीक है। वृत्त और गोले में फर्क होता है, ठीक है। मैं पहले ही क्लियर कर देता हूं, वृत्त अलग चीज है और गोला अलग चीज है। ये जो तुम्हारे सामने रखा है, ये, ये और ये, ये क्या है, ये वृत्ताकार है, ठीक है। ये क्या है, अगर तुम इस चूड़ी को उठाओगे, पेपर पे रखोगे और इस चूड़ी के चारों तरफ पेन घुमाओगे तो तुम्हारे पास एक वृत्त मिलेगा। लेकिन जो गोला होता है वो अलग है। तुम्हारी क्रिकेट वाली बॉल और इस चूड़ी से पेपर पे बनने वाली आकृति दोनों बिल्कुल अलग अलग है दिखने में। तो वो क्रिकेट वाली बॉल जो है वो क्या है, वो है गोला, वो एक त्रिविमीय यानी कि थ्री डी आपकी आकृति है, जबकि इस चूड़ी से पेपर पे बनने वाली जो आकृति है वो एक द्विविमीय यानी कि टू डी आकृति है, जो कि है हमारा वृत्त। तो वृत्त और गोले में फर्क क्या है, वृत्त हमारा टू डी आकृति है और जबकि आपका जो क्या गोला है वो थ्री डी यानी कि थ्री डायमेंशनल यानी कि तीन विमाओं वाली आकृति है, ठीक है। अब इसके बाद अगर हम बात करें कि हमारा वृत्त होता क्या है, एक सिंपल सी डेफिनेशन वृत्त की, तो यार देखो, कोई एक बिंदु लो, ठीक है, तल में कोई भी एक बिंदु ले लो, ठीक, और उस बिंदु से समान दूरी पर स्थित, इस बिंदु से समान दूरी पर स्थित तुम्हारे जितने भी जितने भी बिंदु हैं उन सबको उठाकर क्या करो बच्चों, उन सबको उठाकर अपना मिला दो। मतलब मैंने एक ये बिंदु लिया, ठीक है, और इस बिंदु से समान दूरी पर स्थित जितने भी बिंदु थे उन सबको उठाकर मिला दिया, तो हमारे पास क्या बन गया, हमारे पास बन गया वृत्त। तो यह है वृत्त, यह है हमारा वृत्त। अब बेटा वृत्त का वह बिंदु जिससे समान दूरी पर स्थित सारे बिंदुओं को तुमने लिया था, ठीक है, जैसे कि ये वाला जो बिंदु है, इस बिंदु को हम बोलते हैं क्या, वृत्त का केंद्र। क्या बोलते हैं भाई, वृत्त का केंद्र, ठीक है। वृत्त की बाह्यतम सीमा को हम क्या बोलते हैं, वृत्त की परिधि। यह वृत्त की परिधि, ठीक है। अब बच्चों जो वृत्त के केंद्र से परिधि तक की दूरी होती है, या फिर मैं बोलूं कि मैंने क्या कहा था कि वृत्त के केंद्र से समान दूरी पर स्थित सभी बिंदुओं को मिलाने पर हमारा क्या बनता है, किसी बिंदु से समान दूरी पर स्थित सभी बिंदुओं को मिलाने पर हमारा क्या बनता है, वृत्त बनता है। तो वो जो समान दूरी है उसे क्या बोलते हैं बच्चों, उसे हम बोलते हैं वृत्त की त्रिज्या, ठीक है। तुम्हारा वृत्त के केंद्र से वृत्त की परिधि तक की दूरी हमारी क्या कहलाती है, वृत्त की त्रिज्या कहलाती है। क्या कहलाती है बच्चों? वृत्त की त्रिज्या कहलाती है। क्या कहलाती है बेटा? वृत्त की त्रिज्या कहलाती है, है ना? ये सबको क्लियर हो गया? किसी को इसमें कोई दिक्कत है? आगे समझ में? अब वृत्त की त्रिज्या के बाद आता है बच्चों, देखो वृत्त की हमारी जीवा, ठीक है। वृत्त की जीवा क्या होती है? जब आप वृत्त के, ये तुम्हारा वृत्त का केंद्र है, तो बेटा जब आप वृत्त पर स्थित किन्हीं दो बिंदुओं को मिलाते हो ना, जैसे मान लो ये वृत्त की परिधि पर स्थित दो बिंदु थे ए बी, तो मैंने क्या करा, इन दोनों बिंदुओं को मिला दिया, ए और बी को मैंने मिला दिया, तो ये जो आकृति बनी यही हमारी क्या है बच्चों, यही है हमारी वृत्त की जीवा। क्या है बेटा? यही है वृत्त की जीवा, ठीक। सेम मान लो तुमने क्या करा, तुमने यहां से उठाया, ये एक बिंदु था सी और यहां पर एक बिंदु था डी, तुमने इन दोनों को मिला दिया, तो ये जो सी डी बनी बच्चों, ये जो सी डी बनी यही क्या है, यही है तुम्हारी वृत्त की जीवा। यही क्या है बेटा? यही है तुम्हारी वृत्त की जीवा, ठीक। तो वृत्त की जीवा क्या है? वृत्त पर स्थित दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा हमारी क्या होती है? वृत्त की जीवा होती है। क्लियर हो गई ये बात? ये पॉइंट सबको समझ में आ गया, सिंपल है। अब अगर कोई वृत्त की जीवा वृत्त के केंद्र से होकर चली जाती है, अगर कोई वृत्त की जीवा, मान लो ये वह वृत्त की जीवा पी क्यू, क्योंकि ये वृत्त पर स्थित दो बिंदुओं को मिला रही है, तो ये क्या है? यह है पी क्यू, ठीक। और ये है हमारा वृत्त का केंद्र ओ। तो बेटा क्योंकि ये जीवा वृत्त के केंद्र से होकर जा रही है, ठीक है, इसीलिए हम इसे क्या बोलते हैं, इसे बोला जाता है व्यास। क्या बोला जाता है बेटा? व्यास। तो बेटा वृत्त के केंद्र से होकर जाने वाली जीवा को हम बोलते हैं वृत्त का व्यास। मेरे लाल इतना सबको समझ में आ गया, इतना सबको समझ में आ गया कि वृत्त के केंद्र से होकर जाने वाली जीवा को बोला जाता है क्या? वृत्त का व्यास। और बेटा जो ये वृत्त का व्यास होता है ना, ये जो वृत्त का व्यास होता है इसे वृत्त की सबसे बड़ी जीवा भी कहा जाता है, ठीक है। ये वृत्त की सबसे बड़ी जीवा होती है, याद रखना इस पॉइंट को। ये वन मार्क में पूछ लेता है बेटा, वृत्त की सबसे बड़ी जीवा है ये, वृत्त की सबसे बड़ी जीवा है हमारी, ठीक है, जो कि क्या होती है? वृत्त का व्यास। याद रखना इस पॉइंट को। इसके अलावा बच्चों व्यास जो होता है वो हमारे वृत्त को दो बराबर भागों में बांट देता है, जिन्हें हम बोलते हैं अर्धवृत्त। ये ऊपर वाला अलग अर्धवृत्त है, ये नीचे वाला अलग अर्धवृत्त है, ठीक है। और तो और बच्चों हमारा जो व्यास है वो क्या होता है, वो त्रिज्या का दो गुना होता है। ये पॉइंट भी याद रखना। आपका जो व्यास होता है वो बराबर होता है दो गुणा वृत्त की त्रिज्या के। ठीक है, त्रिज्या वही है तुम्हारा क्या, केंद्र से परिधि तक की दूरी, ये रही, ये तुम्हारी वृत्त की त्रिज्या है। ठीक है, केंद्र से परिधि तक की दूरी को हम त्रिज्या बोलते हैं, है ना बेटा। तो ये हो गई वृत्त की त्रिज्या। तो त्रिज्या क्या होती है, व्यास गुणा, व्यास बराबर होता है दो गुणा त्रिज्या, व्यास बराबर होता है दो गुणा त्रिज्या, खत्म। ठीक, तो इतना सबको समझ में आ गया, व्यास की कहानी सबको समझ में आ गई कि भैया व्यास क्या है, व्यास वृत्त के केंद्र से होकर जाने वाली जीवा है। ठीक है, और आपका वृत्त की सबसे बड़ी जीवा भी किसे बोला जाता है, व्यास को बोला जाता है। और जो व्यास होता है वो त्रिज्या का दो गुना होता है। ये सारे पॉइंट सबको ध्यान होने चाहिए, क्योंकि बेटा ये वन मार्क क्वेश्चन बनाते हैं, ये one mark objective type question बनाते हैं, तो ये सबको ध्यान होने चाहिए। ठीक, चलो अब इसके बाद आता है बच्चों हमारा क्या, एक चीज आती है वो है वृत्त का त्रिज्यखंड। क्या, वृत्त का त्रिज्यखंड। अगर ये हमारा वृत्त का केंद्र है ओ, ठीक है, और हम इस वृत्त के केंद्र से दो त्रिज्याएं मिलाएं, ओपी और OQ, तो बेटा देखो ये जो वृत्त का चाप है PQ, ये वाला चाप, ठीक है, वृत्त की परिधि का कोई भी भाग ले लो उसे वृत्त का चाप बोलते हैं। ठीक है, तो ये वृत्त का चाप, उसके बाद एक ये वाली त्रिज्या और दूसरी ये वाली त्रिज्या, इन तीनों ने मिलकर क्या किया, तुम्हारे वृत्त को दो भागों में बांट दिया। एक ये पिज्जा की शेप का अलग भाग हो गया और एक ऊपर वाला अलग भाग हो गया। ठीक है, इन्हीं दो भागों को बोला जाता है बच्चों क्या, इन्हीं दो भागों को बोला जाता है तुम्हारा क्या बच्चों, त्रिज्यखंड। इन्हीं दो भागों को क्या बोला जाता है, इन्हीं दो भागों को बोला जाता है बेटा त्रिज्यखंड, जिसमें से छोटे वाले पार्ट को हम बोलते हैं लघु त्रिज्यखंड। इसे क्या बोलते हैं बच्चों, देखो ये हमारा चाप हो गया, ये हो गई हमारी त्रिज्या और ये भी हो गई हमारी त्रिज्या, है ना। तो ये हो जाता है हमारा क्या, ये हो जाता है लघु त्रिज्यखंड, लघु त्रिज्यखंड। और ये जो बड़ा वाला पार्ट है, ये जो बड़ा वाला पार्ट बचा, ये हो जाता है हमारा दीर्घ दीर्घ त्रिज्यखंड, दीर्घ त्रिज्यखंड, है ना। तो लघु त्रिज्यखंड, दीर्घ त्रिज्यखंड। तो त्रिज्यखंड सबको समझ में आ गया। इस त्रिज्यखंड को याद कर लो क्योंकि अगला चैप्टर इसी से ही है, ठीक है। तुम्हारा अगला चैप्टर है वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल और उसमें त्रिज्यखंड और वृत्तखंड की बहुत जरूरत पड़ने वाली है। तो त्रिज्यखंड क्या होता है तुम्हारा, जहां पर आपके चाप और दो त्रिज्या आपस में मिलती हैं तो वहां पर बन जाता है तुम्हारा क्या, त्रिज्यखंड, ठीक है। अब त्रिज्यखंड के बाद अपने पास क्या आ जाता है, त्रिज्यखंड के बाद आता है वृत्तखंड। तो बेटा देखो, जब तुम वृत्त की एक जीवा को मिलाते हो, जैसे कि तुमने वृत्त की इस जीवा को मिलाया, ठीक है, और ये है हमारी ए बी जीवा, ठीक, ए बी जीवा, तो तुम्हारा जो वृत्त है वो दो भागों में बट गया, एक छोटा भाग एक बड़ा भाग, ठीक है। तो ये जो जीवा और जो छोटा चाप है, इसने मिलकर बनाया क्या, इसने मिलकर बनाया बेटा तुम्हारा लघु वृत्तखंड। ये छोटा वाला भाग है हमारा लघु वृत्तखंड। वहीं जो बच्चों हमारा ये बड़ा वाला भाग है, ये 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 जीवा और बड़े वाले चाप ने जो भाग बनाया, इसे बोलते हैं हम दीर्घ वृत्तखंड, दीर्घ वृत्तखंड, दीर्घ वृत्तखंड, लघु वृत्तखंड, दीर्घ वृत्तखंड, अपना काम हो गया, ठीक है। तो बेटा देखो, ये वो बेसिक सी चीजें थी जिनकी तुम्हें जरूरत पड़ेगी क्या सवालों के बीच में। अब यहां पर एक और चीज आती है बच्चों, वो है हमारी रेखा और आपका जो वृत्त है उसके बीच का संबंध, ये काफी इंपॉर्टेंट है। तो देखो, आप अगर किसी पेपर पे एक लाइन बनाते हो, यानी कि एक रेखा बनाते हो और एक वृत्त बनाते हो, तो वहां पर तीन ही कंडीशन हो सकती है। क्या कि या तो बच्चों आपकी लाइन और वृत्त बिल्कुल अलग-अलग हो, जैसे ये अलग है, ये अलग है, ये बिल्कुल भी एक दूसरे को टच नहीं कर रहे, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या हो सकता है कि भैया ये लाइन बिल्कुल वृत्त के अंदर से होकर निकल जाए, जैसे कि यहां पर है कि भैया आपकी जो लाइन है वो बिल्कुल वृत्त के अंदर से होकर आर पार चली गई, ठीक है। और तीसरी सिचुएशन हो सकती है कि आपकी जो लाइन है बच्चों वो खाली वृत्त को एक पॉइंट पर टच करती हुई निकल जाए, वृत्त को खाली एक पॉइंट पर टच करती हुई निकल जाए, ठीक है। तो ये वाली जो तीसरी वाली सिचुएशन है जहां पर लाइन या रेखा आपकी वृत्त को केवल एक पॉइंट पर टच करके निकल रही है, तो ये वाली लाइन ही तुम्हारी क्या है, स्पर्श रेखा है।
यही वाली लाइन क्या है तुम्हारी? स्पर्श रेखा है, ठीक है। जब आपका वृत्त में क्या हो, वृत्त को केवल एक बिंदु पर छूकर एक लाइन गुजरती है, ठीक है, या एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करके एक लाइन गुजरती है, तो उसे हम बोलते हैं वृत्त की स्पर्श रेखा, ठीक है। क्या बोलते हैं बच्चों? वृत्त की स्पर्श रेखा। और अब ये वृत्त की स्पर्श रेखा से ही हमारी सारी जो प्रमेय है वो जुड़ी हुई है आगे की, तो एक एक करके प्रमेय देख लेते हैं, जिनमें सबसे पहली प्रमेय हमारी क्या आती है। देखो वृत्त की स्पर्श रेखा, मैंने वही बोला कि वृत्त के आपका किसी एक बिंदु पर टच करके जाने वाली, ठीक है। मान लो ये आपका ये केंद्र हो गया ओ, ये वृत्त हो गया, ये हो गया बिंदु ए, ठीक है, ये हो गया बिंदु ए, ठीक। तो ये केवल एक बिंदु पर टच कर रही है, तो ये हमारी क्या है, ये है हमारी स्पर्श रेखा। और बेटा जिस बिंदु पर टच कर रही है उस बिंदु को बोलते हैं हम क्या, स्पर्श बिंदु। स्पर्श बिंदु, ये है हमारा स्पर्श बिंदु, है ना, ये है हमारा बच्चों स्पर्श बिंदु। अब स्पर्श बिंदु हो गया हमारा, केंद्र हो गया वृत्त का, स्पर्श रेखा हो गई, तो स्पर्श रेखा सबको समझ में आ गई। अब बच्चों देखो, तुम केवल एक बिंदु पर केवल एक स्पर्श रेखा खींच सकते हो, इसके अलावा अगर तुम कोई और स्पर्श रेखा खींचने की कोशिश करोगे, एक बिंदु पर ही तुम कोई दूसरी स्पर्श रेखा खींचने की कोशिश करोगे तो वो कभी भी नहीं खींचेगी। एक किसी एक बिंदु पर केवल एक स्पर्श रेखा खींची जा सकती है, यह पॉइंट याद कर लो। एक बिंदु पर केवल एक स्पर्श रेखा, केवल एक स्पर्श रेखा खींची जा सकती है, खींची जा सकती है, ठीक है। दूसरी बात बेटा देखो, इस वृत्त में कितने बिंदु होंगे, तुम देखो इस वृत्त में कितने बिंदु होंगे। तुम्हारा एक बिंदु यहां हो गया, एक यहां भी हो सकता है, एक यहां भी हो सकता है, एक यहां भी हो सकता है, एक इनके बीच में भी हो सकता है, एक यहां भी, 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 ठीक है। और ये जो मैंने छोटे छोटे बिंदु बनाए हैं इनके बीच में भी एक एक दो दो बिंदु हो सकते हैं, क्या ज्यादा ही हो सकते हैं, है ना। तो एक वृत्त में अनंत बिंदु हो सकते हैं। और मैंने क्या बोला कि एक बिंदु पर एक स्पर्श रेखा खींची जा सकती है। तो अगर बिंदु अनंत हो सकते हैं तो सीधी सी बात है रेखाएं भी क्या हो सकती हैं, स्पर्श रेखाएं भी अनंत हो सकती हैं। तो बेटा दूसरा पॉइंट जो आता है वो ये है कि एक वृत्त की अनंत स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं। एक वृत्त पर, एक वृत्त पर अनंत, कितनी भाई, अनंत स्पर्श रेखा अनंत स्पर्श रेखाएं खींची खींची जा सकती हैं। सिंपल सी बात है, एक वृत्त पर अनंत स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं। ये दोनों पॉइंट क्यों याद रखने हैं तुम्हें? क्योंकि भैया तुम्हारे वन मार्क के क्वेश्चन बनते हैं यहां से। ये दोनों पॉइंट क्यों याद रखने हैं? क्योंकि वन मार्क के क्वेश्चन बनते हैं। अब आ जाते हैं बच्चों सीधा किस पर, हमारा सबसे पहली प्रमेय पर, ठीक है, जो कि स्पर्श रेखा से ही जुड़ी हुई है। तो सबसे पहली प्रमेय बोलती है कि वृत्त के किसी बिंदु पर स्पर्श रेखा स्पर्श बिंदु पर, स्पर्श बिंदु से जाने वाली त्रिज्या पर लंब होती है। मतलब कि बेटा आपका अगर वृत्त के तुम किसी भी बिंदु पर एक स्पर्श रेखा खींचते हो, ठीक है, तो वहां पर एक स्पर्श बिंदु मिल, बनेगा। अगर तुम स्पर्श बिंदु से त्रिज्या को मिला दो तो वो त्रिज्या और वो स्पर्श रेखा क्या होंगे, लंबवत होंगे उस स्पर्श बिंदु पर। यानी कि आपका अगर किसी स्पर्श बिंदु पर आप त्रिज्या को मिलाते हो तो दोनों के बीच का जो कोण होगा वो 90 डिग्री होगा। जैसे कि तुम देखो यहां पर हमारा वृत्त है, ठीक है, ये भाई साहब वृत्त के केंद्र हो गए ओ, ये हो गया हमारा वृत्त का केंद्र ओ, ठीक। हमने क्या करा, हमने खींच दी एक स्पर्श रेखा, ठीक है, हमने खींच दी एक स्पर्श रेखा, ठीक। तो हमारे पास आ गया एक स्पर्श बिंदु P, ये रहा बिंदु P, ठीक। अब अगर मैं स्पर्श बिंदु पर, यह है हमारी स्पर्श बिंदु, स्पर्श बिंदु, तो बेटा अगर मैं इस स्पर्श बिंदु पर एक त्रिज्या मिला दूं, एक त्रिज्या मिला दूं जो कि ये रही, मान लो ओपी हमारी हो गई है त्रिज्या, ओपी क्या है, ओपी हो गई हमारी त्रिज्या, तो मैंने ये त्रिज्या मिला दी, तो बेटा ये जो त्रिज्या है ये क्या होगी, ये अपनी स्पर्श रेखा पर, स्पर्श रेखा पर क्या होगी बच्चों, स्पर्श रेखा पर लंब होगी। क्या होगी बेटा, स्पर्श रेखा पर लंब होगी, ठीक है। यानी कि जो ये इनके बीच का कोण है, स्पर्श रेखा और त्रिज्या के बीच का जो कोण है वो हो जाएगा 90 डिग्री। सिंपल सी बात है ये, ठीक है। तो ये है बच्चों हमारी सबसे पहली प्रमेय कि भाई अगर हम एक वृत्त की स्पर्श रेखा खींचे किसी बिंदु पर, तो जो स्पर्श बिंदु होगा उससे मिलने वाली त्रिज्या आपका स्पर्श रेखा के साथ लंबवत होगी, ठीक है। सिंपल सी चीज है, तुम्हारे सामने है, समझ में आ गया सबको, बढ़िया तरीके से एक्सप्लेन कर दिया है, I hope सबको समझ में आ गया होगा। क्लियर है भाई, क्लियर है बच्चों?
जल्दी से बताओ बेटा। चलो भाई, अब आ जाते हैं किस पर, हमारा आगे अगली प्रमेय पर। अगली प्रमेय हमारी क्या कहती है कि वृत्त के बाह्य बिंदु से, तो देखो आप अगर एक वृत्त बनाते हो और उसके बाहर एक बिंदु लेते हो, जैसे कि ये वृत्त हो गया, ठीक है, इसके बाहर मैं एक बिंदु ले लेता हूं ये, इसका प्रूफ भी मैं आगे कराऊंगा क्योंकि इसका प्रूफ कई बार क्वेश्चन के रूप में आ जाता है, वैसे तो नहीं आता लेकिन क्वेश्चन बनाकर दे देते हैं इसके प्रूफ को, तो मैं इसके प्रूफ को क्वेश्चन में ही कराऊंगा, ठीक है। तुमने वृत्त के बाहर, वृत्त का केंद्र है तुम्हारा, एक वृत्त हो गया, ये वृत्त का केंद्र है, ठीक है, ये हो गया ओ, और तुमने वृत्त के बाहर एक बिंदु ले लिया P, तुमने वृत्त के बाहर एक बिंदु ले लिया P। अब तुमने क्या करा, इस बिंदु P से स्पर्श रेखा खींचने की कोशिश करी, तो तुम देखोगे बच्चों कि इस बिंदु P से तुम ज्यादा से ज्यादा दो स्पर्श रेखा खींच सकते हो, ठीक है। जहां तुम कोशिश करोगे तीसरी स्पर्श रेखा खींचने की, भाई साहब वो खींचेगी ही नहीं, वो खींचेगी ही नहीं, तुम खींच के देख लो, तुम खींचने की कोशिश करके देख लो, वो खींचेगी ही नहीं, ठीक है। एक किसी वृत्त के बाहर स्थित एक बिंदु से किसी वृत्त पर केवल दो स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं, ठीक है। किसी वृत्त के बाहर स्थित हमारा किसी बिंदु से किसी वृत्त पर केवल दो स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं, ध्यान रखना। अब इस प्रमेय के अनुसार वो जो तुम बाहर दो स्पर्श रेखाएं खींचोगे उनकी लंबाई बराबर होती है, ठीक है। कि भैया अगर मान लो तुमने किसी वृत्त के किसी वृत्त के बाहर कोई बिंदु है P, उससे दो स्पर्श रेखाएं अगर तुमने खींच दी PQ और PR, तो बेटा ये जो PQ और PR हैं इनकी लंबाइयां आपस में बराबर होंगी। क्यों? क्योंकि भैया ये वृत्त के बाहर किसी एक ही बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखाएं हैं। तो यही लिखा है कि बाह्य बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं की लंबाइयां बराबर होती हैं, ठीक है। कि वृत्त के बाहर के किसी बिंदु से अगर तुम वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएं बना रहे हो, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा दो ही बन सकती हैं, ठीक है, तो अगर दो स्पर्श रेखा बना रहे हो तो तुम्हारा क्या होगा, तुम्हारा बच्चों उन दोनों स्पर्श रेखाओं की लंबाई बराबर होगी। यहां से एक चीज और मुझे याद आई कि अगर मान लो तुम्हारे पास एक वृत्त दिया जाए और तुमसे बोला जाए इस वृत्त के अंदर कोई बिंदु है P, इससे स्पर्श रेखा खींचो, क्या यह संभव है? क्या यह संभव है? वृत्त के अंदर अगर कोई बिंदु है तो उससे कभी भी स्पर्श रेखा नहीं खींची जा सकती, इस चीज को याद रखना। वृत्त के अंदर अगर कोई बिंदु स्थित है तो उससे कभी भी कोई स्पर्श रेखा नहीं खींची जा सकती। अगर वृत्त तुमसे कह दे कि वृत्त पर एक बिंदु है, तुम्हारा कोई भी वृत्त है और तुमसे बोल दिया जाए कि उस वृत्त पर कोई बिंदु है, तो तुम कहोगे कि हाँ, इससे हम एक स्पर्श रेखा खींच सकते हैं। तो बेटा ध्यान रखना, वृत्त पर स्थित बिंदु से एक स्पर्श रेखा खींची जा सकती है, ठीक है। और अगर बिंदु वृत्त के बाहर स्थित है तो उससे हम दो स्पर्श रेखाएँ खींच सकते हैं, उससे हम दो स्पर्श रेखाएँ खींच सकते हैं। तो यह पॉइंट याद रखना कि वृत्त के अंदर स्थित बिंदु से कोई स्पर्श रेखा नहीं खींची जा सकती, वृत्त की परिधि पर स्थित बिंदु से एक स्पर्श रेखा खींची जा सकती है और वृत्त के बाहर स्थित बिंदु से हमारी दो स्पर्श रेखाएँ खींची जा सकती हैं। यह सबको क्लियर हो गया बच्चों? तो देखो, थ्योरी में जितना भी पार्ट था वो यही था, थ्योरी में जो भी जितना भी पार्ट था वो यही था और वो यहीं पर कंप्लीट हो जाता है। अब हमें ये जो हमने दो प्रमेय पढ़ी हैं, पहली कि भैया वृत्त के किसी बिंदु पर स्पर्श रेखा जो होती है, अगर वहाँ पर उस बिंदु से हम हमारी त्रिज्या को मिला दे तो स्पर्श रेखा और त्रिज्या हमारी लंबवत हो जाती हैं। दूसरा, वृत्त के किसी बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखाओं की लंबाइयाँ हमेशा बराबर होती हैं। ठीक है, क्लियर हो गई बात। तो अब हम क्या करते हैं बच्चों, सीधा चलते हैं इस पर आधारित सवाल पर। और पहला ही सवाल हमारा क्या है, पहला ही सवाल है, यदि ओ वृत्त का केंद्र है, अगर ओ वृत्त का केंद्र है तो हमारा क्या करना है हमें, यदि ओ केंद्र वाले वृत्त के बाह्य बिंदु टी से वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएँ टी ए और टी बी खींची गई तो सिद्ध करेगी टी ए बराबर है टी बी के। तो देखो ये जो प्रमेय है, ये जो प्रमेय है इसी को ही अब मैं तुम्हें सिद्ध करके दिखा देता हूँ यहाँ पर, क्योंकि ये सेम ही प्रमेय है। तुम्हारा कोई वृत्त है लाइक दिस, ठीक है, वृत्त के बाहर कोई बिंदु स्थित है, मान लो ये वृत्त का केंद्र हो जाएगा हमारा ओ, ये हो गया वृत्त का केंद्र ओ, ठीक है, इसके बाहर कोई बिंदु स्थित है यहाँ पर हमारा P, ठीक है, इस बिंदु P से हमारी दो स्पर्श रेखाएँ खींची गई, एक PQ और दूसरी PR।
ठीक है, तो ये हो गई पी क्यू और पी आर, दो स्पर्श रेखाएं खींची गई। बल्कि यहां पर इन्होंने बोला है कि वृत्त, ये बिंदु जो है इसका नाम है टी, बिंदु का नाम है टी, सॉरी ये बिंदु है टी, इन्होंने नाम अपने आप ही दे रखा है कि बाह्य बिंदु है टी, और जो स्पर्श रेखा खींची गई है वो है टी ए और टी बी। तो अब हमें क्या सिद्ध करना है कि टी ए बराबर है टी बी के। तो ये तो वही प्रमेय है कि भैया बाह्य बिंदु से खींची गई दोनों स्पर्श रेखाओं की लंबाइयां बराबर होती हैं। अब इसे सिद्ध कैसे करेंगे, देखो इसे सिद्ध करने का तरीका है, सबसे पहले क्या करो, अपना मिलाओ किसे, ओ और ए को मिलाओ, ओ और ए को मिलाओ, तुम्हारी एक त्रिज्या हो गई है, ठीक है, एक त्रिज्या ये हो गई। दूसरा ओ और बी को मिलाओ, तीसरी त्रिज्या तुम्हारी ये हो गई, मतलब ये हो गया ओ ए यहां पर मिल रहे हैं, ये हो गया ओ बी, ये यहां पर मिल रहे हैं, ठीक है। और अपना क्या करो बच्चों, सीधा सीधा ओ और टी को भी मिला दो, ओ और टी को भी मिला दो, ये रहा, तो ओ टी मिल गया, ठीक। अब तुम्हें क्या सिद्ध करना है, तुम्हें सिद्ध करना है कि ओ ए बराबर है ओ बी के। कैसे करेंगे, देखो भाई बहुत ही आसान है। तुम लोग जानते हो क्या कि जब भैया किसी स्पर्श बिंदु पर तुम्हारी वृत्त की त्रिज्या और जीवा मिलते हैं तो वो लंबवत होते हैं, यानी कि ये कोण कितना हो गया, ये कोण हो गया नब्बे डिग्री, ये कोण और ये कोण दोनों नब्बे डिग्री हैं। अब तुम आराम से कौन सा त्रिभुज ओ ए टी और ओ बी टी इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट यानी कि सर्वांगसम प्रूव कर सकते हो, सर्वांगसम सिद्ध कर सकते हो। कैसे, तुम्हारा देखो दोनों क्या है, समकोण त्रिभुज है। समकोण त्रिभुज की तुम्हारी क्या बराबर हो जाएगी, सबसे पहले तो तुम्हारी बराबर हो गई है ओटी बराबर ओटी। क्यों भाई ओटी बराबर ओटी क्यों, क्योंकि उभयनिष्ठ भुजा है। दूसरा तुम्हारा समकोण त्रिभुज में ओ ए बराबर हो गई किसके, ओ बी के। तो यहां से अपने पास क्या आ जाएगा बच्चों, हम तो ये चीज जानते हैं कि जब एक समकोण त्रिभुज की, जब एक समकोण त्रिभुज की कर्ण और एक भुजा आपस में बराबर हो जाएं, किसके, दूसरे समकोण त्रिभुज की कर्ण और भुजा के, तो भाई साहब वहां पर क्या लग जाता है, आरएचएस सर्वांगसमता कसौटी लग जाती है। तो भैया यही तो लगाना है, आपके दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो जाएंगे। तुम जानते हो सर्वांगसम त्रिभुजों के सभी भाग बराबर होते हैं, तो यानी कि तुम्हारा टी ए बराबर हो जाएगा टी पी के, सॉरी टी बी के बाय सीपीसीटी। तो बच्चों देखो हम यहां पर लिखेंगे हमारा सबसे पहले हम लिखेंगे चूंकि टी ए व टी बी क्या है, स्पर्श रेखा है, रेखा है, तब अपने पास क्या आ गया बच्चों, देखो अपने पास आ जाएगा हमारा कोण टी ए ओ बराबर कोण टी बी ओ बराबर 90 डिग्री। रीजन क्या है भाई, रीजन हम जानते हैं, पहली जो हमने प्रमेय पढ़ी थी वही हमारा रीजन है। स्पर्श बिंदु पर, बिंदु पर त्रिज्या व स्पर्श रेखा, त्रिज्या व स्पर्श रेखा क्या होती है भाई, लंबवत होती है। स्पर्श रेखा लंबवत होती है, सिंपल सी बात है, खत्म बात, लंबवत होती है। ये लो भाई, ठीक। तो ये कोण और ये कोण ओ बी टी या टी बी ओ और टी ए ओ दोनों हमारे क्या आ गए, दोनों आ गए 90 डिग्री। अब बच्चों हम यहां पर क्या कर देंगे, अब हम यहां पर ले लेंगे हमारे दोनों त्रिभुज, त्रिभुज टी ए ओ व त्रिभुज टी बी ओ में हमारे पास सबसे पहले क्या आ गया, सबसे पहले तो कोण ही बराबर आ गए, टी ए ओ कोण टी ए ओ बराबर होगा कोण टी बी ओ के। रीजन दोनों के दोनों 90 डिग्री हैं, ठीक है। तीस अगली चीज हमारा ओ टी बराबर होगा ओ टी के। रीजन फिर से क्या है भाई, उभयनिष्ठ भुजा, उभयनिष्ठ मतलब कॉमन, यानी कि ऐसी भुजा जो कि दोनों ही त्रिभुजों में है, उभयनिष्ठ भुजा। और लास्ट में हमारा ओ ए बराबर हो जाएगा ओ बी के, और ये क्यों होगा भैया, क्योंकि ये है हमारी वृत्त की त्रिज्या। ओ ए बराबर होगा ओ बी के, रीजन वृत्त की त्रिज्या, वृत्त की त्रिज्या, ठीक है। तो भाई देखो अब हमने एक त्रिभुज को समकोण सिद्ध कर दिया, मतलब एक समकोण त्रिभुज का कर्ण और एक भुजा दूसरे समकोण त्रिभुज के कर्ण और एक भुजा के बराबर सिद्ध कर दिया। तो यहां पर क्या लग जाएगा हमारा, यहां पर लग गई R H S, R H S सर्वांग समता कसौटी से, सर्वांग समता कसौटी से हमारे पास क्या आ जाएगा बच्चों, सर्वांग समता कसौटी से अपने पास निकल कर आ गया सिंपल कितना, ये निकल कर आ जाएगा हमारा क्या कि त्रिभुज टी ए ओ सर्वांगसम होगा किसके, त्रिभुज टी बी ओ के। तो भैया अगर सर्वांगसम हो गया तो हम क्या लिख सकते हैं, सीपीसीटी से, यानी कि corresponding parts of congruence triangle, मतलब कि आपका सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग जो कि हमेशा बराबर होते हैं। सीपीसीटी से हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारे पास आ जाएगा टी ए बराबर टी बी के, यानी कि किसी बाह्य बिंदु टी से वृत्त पर खींची गई दोनों स्पर्श रेखाएँ टी ए और टी बी, इनकी लंबाइयाँ क्या होंगी, आपस में बराबर होंगी। हेंस प्रूव्ड। I hope ये सबको समझ में आ गया होगा। किसी बच्चे को इसमें कोई दिक्कत है? इजी सी चीज है, I hope सबको अच्छे से क्लियर हो गई होगी, सबको समझ में आ गई होगी। क्लियर है बच्चों? जल्दी से बताओ यार, एक प्यारी सी स्माइल और क्वेश्चन सॉल्व, खत्म बात, टाटा गुड बाय, गया। ठीक है, क्लियर हो गया बच्चों? चलो भाई, तो अब आ जाते हैं आगे और अब कर लेते हैं हमारे थोड़े और भी अच्छे अलग तरीके के क्वेश्चन। ठीक है, जैसे कि यहां पर हमें क्वेश्चन में क्या गिवन है कि किसी वृत्त के बाह्य बिंदु P से दो स्पर्श रेखाएँ PA और PB खींची गई हैं, यदि PA 4 centimetre है तो क्या होगा, PB क्या होगा? देखो भाई, PA बराबर है 4 सेंटीमीटर के, तो भाई साहब PB क्या होगा? ये क्वेश्चन बच्चों वाला क्वेश्चन है, तुम लोगों को मैं दे रहा हूं कितने, 15 सेकंड है तुम्हारे पास, and your time starts now. जाओ 15 सेकंड है, सॉल्व करो जल्दी से बताओ पीबी का वैल्यू क्या होगी, और रीजन भी देना है। पीबी की वैल्यू क्या होगी जल्दी से बताओ, ए बी सी या फिर डी, 2 सेंटीमीटर, 3 सेंटीमीटर, 16 सेंटीमीटर या 4 सेंटीमीटर। टाइम अप। देखो तुम्हें क्या बोला है कि किसी वृत्त के बाह्य बिंदु P से, यानी कि वृत्त के बाहर कोई बिंदु है P, उससे दो स्पर्श रेखाएँ खींची गई हैं PA और PB। तो भैया हमने अभी थोड़ी देर पहले ही प्रमेय पढ़ी थी कि वृत्त के किसी बाह्य बिंदु से खींची गई वृत्त पर स्पर्श रेखाओं की लंबाइयाँ हमेशा बराबर होती हैं। ठीक है, और हमने पिछले सवाल में सिद्ध भी कर दिया ये। तो हमारा PB बराबर होगा किसके, PA के, इन दोनों की लंबाइयाँ बराबर होंगी क्योंकि एक ही बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखाएँ हैं। तो PB बराबर हो गई किसके, हमारा PA यानी कि 4 सेंटीमीटर के। तो बेटा ये हो गया हमारे इस गिवन क्वेश्चन का आंसर। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है, और मैंने नहीं डाला ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आया हुआ है, मैंने नहीं डाला इतना इजी क्वेश्चन, ये प्रीवियस ईयर में आया हुआ है। तो डी विकल्प इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो गया। डी विकल्प बच्चों इस दिए गए प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है सबको?
आगे समझ में? आसान क्वेश्चन है ये बिल्कुल। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। अब ये वाला क्वेश्चन भी बड़ा तगड़ा और बढ़िया क्वेश्चन है। क्या कह रहा है क्वेश्चन कि वृत्त के केंद्र केंद्र ओ वाले वृत्त के बाह्य बिंदु टी से वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएँ टी पी और टी क्यू खींची गई। तो सिद्ध कीजिए कि कोण P T Q P T Q बराबर होगा दो गुणा कोण ओ पी क्यू के। ठीक है? तो अब देखो यहाँ पर सारी चीज़ों का इस्तेमाल हो जाएगा तुम्हारा, यहाँ पर सारी चीज़ों का इस्तेमाल हो जाएगा, जो दोनों प्रमेय हमने पढ़ी है उन दोनों का इस्तेमाल हो जाएगा। ठीक है? तो ये हमारा पूरा का पूरा चित्र हो गया। ठीक? आपका टी बिंदु से दो स्पर्श रेखाएँ खींची गई आपकी कौन कौन सी? एक तो टी पी और दूसरी टी क्यू। ठीक? आपको दिखाना है कि जो ये वाला कोण है, कोण पी टी क्यू, ये वाला जो कोण है, ये क्या है? आपका हाफ़ है किसका? मतलब डबल है किसका? दो गुणा कोण ओ पी क्यू का। जहाँ पर आपका जो ओ है, ओपी क्या है? ओपी है वृत्त की त्रिज्या। ओपी क्या है भाई साहब? ओपी है वृत्त की त्रिज्या। ओपी है वृत्त की त्रिज्या, ठीक है। और ये तो हमने एक लाइन बना ली है, पी से क्यू को मिला दिया तो तभी हमारे पास कोण आएगा ना बेटा। जब हम पी से क्यू को मिलाएँगे तभी तो हमारे पास कोण आएगा। तो हमारे पास कोण आ गया कौन सा? ओ पी क्यू। ये कोण को हमें क्या करना है? दुगना दिखाना है, मतलब कोण पी टी क्यू को दुगना दिखाना है कोण ओ पी क्यू के। अब कैसे दिखाएँगे देखो, सबसे पहले हम बात करेंगे, हमारा त्रिभुज ले लो, कौन सा त्रिभुज? पी टी क्यू में, त्रिभुज पी टी क्यू में। अब मैंने इसकी बात क्यों करी, तुम खुद देखो, तुम्हें पता है कि तुम्हारा टी पी जो है वो किसके बराबर होगा? टी पी बराबर होगा तुम्हारा किसके? टीपी बराबर होगा तुम्हारा टी क्यू के। क्यों भैया? क्योंकि तुम्हारी ये क्या है, एक ही बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखाएँ हैं। तो त्रिभुज पी टी क्यू में टी पी बराबर होगा टी क्यू के। रीजन मैं यहां पर लिख देता हूं, एक ही बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा, बल्कि वृत्त एक बार लिख रहा हूं, बार बार नहीं लिखूंगा। वृत्त के बाह्य बिंदु से बिंदु से खींची गई गई स्पर्श रेखा, स्पर्श रेखा।
खत्म बात। ठीक है, अब और क्या होगा बच्चों, ये आ गया तो तुम्हारे पास क्या हो जाएगा, तुम्हारे पास आ जाएगा, तुम जानते हो कि किसी त्रिभुज में अगर दो भुजाएं बराबर होती हैं तो उनके सम्मुख कोण भी बराबर होते हैं, यानी कि टीपी के सामने वाला कोण, कोण टीक्यूपी और कोण टीपीक्यू, ये दोनों आपस में बराबर हो जाएंगे। अतः कोण कौन सा आपका टीक्यूपी, कोण टीक्यूपी बराबर हो जाएगा तो कोण टीपीक्यू के, कोण टीक्यूपी बराबर हो जाएगा कोण टीपीक्यू के। ठीक है, अब बच्चों यहां से आप क्या करोगे, यहां से आप मान निकाल लोगे किसका, हमें किसके बराबर सिद्ध करना है, कोण OPQ के। ठीक है, इसमें और इसमें संबंध चाहिए, तो हम क्या करेंगे, हम कोण PTQ का मान निकालेंगे किसके रूप में, आपका कोण TPQ के रूप में इसमें, क्योंकि देखो इस वाले और इस वाले कोण में संबंध निकालना बहुत आसान है, क्योंकि हम जानते हैं कि OP और TP 90 degree होंगे सम, क्योंकि क्या है, स्पर्श बिंदु पर मिलने वाली स्पर्श रेखा और त्रिज्या आपकी लंबवत होती है, तो इन दोनों कोणों के बीच में संबंध निकालना बहुत आसान है। तो हम क्या करेंगे, पहले हम सबसे पहले संबंध निकालेंगे हमारा इस कोण में PTQ में और तुम्हारा TPQ में, फिर किसमें TPQ में और OPQ में, फिर अपना फाइनल जो हमें आंसर चाहिए OPQ और PTQ वो निकल कर आ जाएगा। तो जो अभी मैंने बोला, क्योंकि मैं खुद कंफ्यूज हो गया TPQ OPQ PTQ में, तो भाई देखो मैंने बिल्कुल सही बोला है, अब लिखेंगे तो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। देखो भाई सबसे पहले हम ले लेंगे त्रिभुज TPQ में या PTQ में, त्रिभुज PTQ में हमारे पास क्या आएगा, तीनों कोणों का योग होता है कितना, 180 डिग्री। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, तो कोण PTQ plus कोण TPQ plus कोण TQP बराबर हो जाएगा 180 डिग्री के। ठीक है, अब तुम ऑलरेडी जानते हो कि TQP और TPQ दोनों बराबर हैं, और मैंने क्या बोला कि हमें इसमें और इसमें संबंध चाहिए, तो हम क्या करेंगे, TQP को बराबर रख देंगे TPQ के, ये तो हम पहले से ही जानते हैं। तो अपने पास क्या आ जाएगा, कोण PTQ बराबर प्लस कोण TPQ, TPQ और प्लस कोण TQP की भी जगह पर क्या रख देंगे, कोण TPQ, TPQ बराबर 180 डिग्री के। ठीक है, अब इस कोण PTQ को उठाकर इधर ले जाओ, तो तुम्हारे पास क्या आ जाएगा, कोण TPQ plus कोण TPQ कितना हो गया, दो गुणा कोण TPQ, दो गुणा कोण टी पी क्यू बराबर हो गया किसके, ये इधर जाएगा तो 180 डिग्री माइनस कोण पी टी क्यू, ठीक है, दो से भाग कर देंगे तो कोण टी पी क्यू बराबर हो गया 180 डिग्री बटे दो, 90 डिग्री आ गया। मैं लिख ही देता हूं पहले से, वरना आधे बच्चे कहेंगे कि ये 90 डिग्री कहां से आ गया। 180 डिग्री बटे दो माइनस कोण पी टी क्यू बटे दो, ये दो जो इधर गुणा में था ये भाग में चला गया, ठीक है। 180 डिग्री को दो से भाग करेंगे तो कोण टी पी क्यू बराबर आ गया किसके, 90 डिग्री माइनस कोण पी टी क्यू बटे में दो, सिंपल बटे में दो, है ना। तो ये हमारा क्या हो गया बच्चों, ये हो गया हमारा दूसरी चीज, ठीक। अब अपना क्या करो, अब अपना रिलेशन निकाल लो किसमें, तुम्हें कोण टीपीक्यू का मान मिल गया, इसे मैं बोल देता हूं समीकरण नंबर एक। तुम्हें किसका मान मिल गया, कोण टीपीक्यू का। अब क्या करो, अब कोण टीपीक्यू का मान यहां से निकाल लो। तुम जानते हो कि तुम्हारी ओपी और टीपी क्या है, स्पर्श बिंदु पर मिलने वाली क्या है, स्पर्श रेखा और त्रिज्या है। तो ये जो कोण बन रहा है ये कोण कितना होगा, ये कोण होगा 90 डिग्री, ठीक है। हम लिखेंगे चूंकि कोण टीपीओ बराबर होगा 90 डिग्री के। रीजन भैया, रीजन लिखते हुए चलो क्योंकि आधे बच्चों को पता नहीं है। वृत्त स्पर्श बिंदु पर बिंदु पर त्रिज्या व त्रिज्या व स्पर्श रेखा, त्रिज्या व स्पर्श रेखा क्या होती है, लंबवत होती है, लंबवत होती है। सिंपल, खत्म, टाटा गुड बाय गया, है ना। तो अपने पास क्या आ गया, अब देखो तुम्हारा जो टीपीओ है वो किस किस से मिला है, टीपीओ तुम्हारा बना है टीपीक्यू और टी किससे, टीपीक्यू और ओपीक्यू से, है ना। तो ये मिलकर बना है कोण टीपीक्यू प्लस कोण ओपीक्यू से, जो कि बराबर हो गया 90 डिग्री के, है ना। तो यहां से आप क्या कर सकते हो, कोण टीपीक्यू का मान रख सकते हो, ठीक है। जबकि आपका कोण ओपीक्यू का मान कितना है, OPQ में तो तुम्हें संबंध निकालना है, OPQ में तो तुम्हें संबंध निकालना है। तो देखो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा तुम्हारा कोण, इसका मान रख दो, तो ये हो जाएगा आपका, यहां से उठाकर हम मान यहां रखेंगे इस समीकरण में, तो कितना हो जाएगा आपका, ये आ जाएगा 90 डिग्री माइनस कोण PTQ बटे दो प्लस कोण OPQ बराबर 90 डिग्री के। ठीक है, इन दोनों को उठाकर उधर ले जाओ, OPQ को इधर अकेला छोड़ दो। ठीक है, अपने पास क्या आ जाएगा, कोण OPQ बराबर 90 डिग्री, ये 90 डिग्री तो ऐसे ही है, ये 90 डिग्री जब इधर जाएगा प्लस का है इधर, दूसरी तरफ जाकर माइनस हो जाएगा, तो माइनस के 90 डिग्री। और ये जो कोण माइनस कोण PTQ बटे दो है, ये माइनस का जब कोण PTQ बटे दो इधर जाएगा तो ये प्लस हो जाएगा, प्लस कोण PTQ बटे में दो। ठीक है, 90 डिग्री से 90 डिग्री गया, अपने पास जीरो बचा, हमारे पास क्या निकल कर आ गया, हमारे पास निकल कर आ गया, इससे ये खत्म, हमारे पास निकल कर आ गया कोण OPQ बराबर कोण PTQ बटे में दो, दो की इधर गुणा हो जाएगी, तो हमारे पास आ गया दो गुणा कोण OPQ बराबर कोण PTQ के। या फिर हम लिख सकते हैं फाइनली, जो कि हमें निकालना था, कि कोण PTQ बराबर दो गुणा कोण OPQ के। क्या हमें यही सिद्ध करने के लिए नहीं दिया गया था? क्या हमें यही सिद्ध करने के लिए नहीं दिया गया था? देखो कोण PTQ बराबर दो गुणा कोण OPQ के, यही सिद्ध करने के लिए दिया था और हमने सिद्ध कर दिया है। आराम से तो नहीं किया, देखो क्वेश्चन इजी है, क्वेश्चन कोई इतना खतरनाक नहीं है, क्वेश्चन तो बहुत इजी है, बट वही है, अगर प्रैक्टिस करी है, एक बार क्वेश्चन सॉल्व करा है तो आराम से कर पाओगे, नहीं करी है, नहीं सॉल्व करा है तो लुटिया डूब जाएगी भाई क्वेश्चन। बढ़िया क्वेश्चन है ये, ठीक है, क्लियर हो गया सबको? आ गया भाई सबको समझ में? जल्दी से बताओ बेटा। चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। आप क्या कह रहा है देखो भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आकृति में यदि TPTQ केंद्र O वाले किसी वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएं इस प्रकार हैं कि कोण POQ बराबर है 110 डिग्री के, तो कोण PTQ किसके बराबर होगा? तो देखो भाई, कोण POQ बराबर दे रखा है 110 डिग्री के, ये वाला कोण है। हमसे पूछ रहा है कि कोण PTQ यानी कि ये कोण किसके बराबर होगा। तो बेटा देखो, तुम्हें यहां पर एक चीज साफ साफ दिख रही होगी कि अगर हम नोटिस करें तो हमारा जो ये आकृति बन रही है, कौन सी वाली भाई? भाई साहब हम बात कर रहे हैं हमारा ये जो आकृति बन रही है, ठीक है, कौन सी? टी पी ओ क्यू। ये क्या बन रहा है? टी पी ओ क्यू चार भुजाओं से घिरी हुई आकृति है, तो क्या है? चार भुजाओं से घिरी हुई आकृति है, तो सीधी सी बात है चतुर्भुज है। अब अगर ये चतुर्भुज है तो हम क्या करेंगे बच्चों? चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। अब सॉरी, चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360 डिग्री होता है। तुम खुद सोचो कि ये वाला कोण 110 डिग्री है, ये कोण कितना होगा? यहां पर तुम्हारी त्रिज्या और स्पर्श रेखा मिल रहे हैं स्पर्श बिंदु पर, तो क्या होगा? ये कोण हो गया 90 डिग्री। यहां पर भी तुम्हारी त्रिज्या और स्पर्श रेखा मिल रहे हैं, तो ये कोण भी कितना हो गया? ये कोण भी हो गया 90 डिग्री भाई। अब ये दोनों 90 डिग्री है, ये 110 डिग्री है, चौथा कोण निकाल लो, कौन सी बड़ी बात है। तो सबसे पहले देखो आपका क्या होगा, सबसे पहले आप लिखोगे कोण टीपीओ प्लस कोण टीक्यूओ, दोनों के दोनों बराबर होंगे किसके? सॉरी, कोण टीपीओ बराबर कोण टीक्यूओ, ये दोनों के दोनों आपस में बराबर होंगे किसके? 90 डिग्री के। क्यों भैया, रीजन क्या है? रीजन यहां पर अब देखो, अब मैं रीजन नहीं लिख रहा, मैं बता चुका हूं तुम्हें कई बार और कई बार लिखवा भी चुका हूं। सिंपल एक ही चीज है क्या कि भैया स्पर्श बिंदु पर त्रिज्या और स्पर्श रेखा क्या होते हैं? लंबवत होते हैं, तो ये दोनों हो गए 90 डिग्री। अब सीधा सीधा आ जाओ, चतुर्भुज, चतुर्भुज P Q P O Q T में, पी ओ क्यू टी में हमें पता है चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360 डिग्री होता है, तो कोण पी ओ क्यू प्लस कोण टी क्यू ओ प्लस कोण पी टी ओ प्लस कोण कौन सा भाई आपका टी पी ओ, चारों कोणों का योग 360 डिग्री हो गया। यहां पर जिस कोण का मान आपके पास है उस कोण का मान रख दो, जिस कोण का नहीं है उसे वैसे ही छोड़ के सॉल्व कर दो। पी ओ क्यू का मान हमें सवाल में दिया हुआ है 110 डिग्री, ठीक है। कोण टी ओ क्यू का मान हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, सॉरी टी क्यू ओ का मान हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, कितना? 90 डिग्री प्लस कोण पी टी ओ का मान हमें निकालना है, और प्लस कोण टीपीओ का मान भी हम निकाल चुके हैं 90 डिग्री। ये हो गया हमारा 360 डिग्री के बराबर। 90 डिग्री 90 डिग्री हो गया 180 डिग्री 180 डिग्री और 100 280 डिग्री और 10 290 डिग्री। ये हो गया हमारा 290 डिग्री प्लस कोण पीटीओ बराबर 360 डिग्री के। 290 डिग्री इधर जाएगा तो कोण पीटीओ बराबर आ गया हमारा 360 डिग्री माइनस 290 डिग्री के। तो यहां से निकल कर आ गया कितना, 360 डिग्री माइनस 290 डिग्री करेंगे तो ये मान आ गया हमारा कितना बच्चों, 70 डिग्री के बराबर। और यही हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। किसी बच्चे को इसमें कोई दिक्कत है? किसी भी बच्चे को इसमें कोई दिक्कत है? बहुत ही बढ़िया प्यारा सा आसान सा क्वेश्चन, लेकिन वही है कि अगर तुम्हें थ्योरम याद है, अगर तुम्हें तरीके पता हैं, तभी तुम इस चीज को सॉल्व कर पाओगे, नहीं तो तुम्हें दिक्कत होगी। ठीक है, क्लियर हो गई बात? आ गया सबको समझ में? जल्दी से बताओ बेटा, क्लियर है सबको? ये इजी क्वेश्चन था। चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, देखो भाई, अगला क्वेश्चन कहता है कि दो संकेंद्रीय वृत्तों की त्रिज्या 5 सेंटीमीटर और 3 सेंटीमीटर है। बड़े वृत्त की उस जीवा की लंबाई ज्ञात कीजिए जो छोटे वृत्त को स्पर्श करती हो। चलो जी, देखो भाई, सबसे पहले ये कह रहा है कि तुम्हारे पास एक जीवा है, बड़े वृत्त की एक जीवा है, तुम्हारे पास दो वृत्त हैं, ये तो समझा दिया उसने। दोनों वृत्त कैसे हैं? संकेंद्रीय हैं। कैसे हैं भाई? संकेंद्रीय। संकेंद्रीय मतलब जिनका एक ही केंद्र होता है। ऐसे वृत्त जिनका एक ही केंद्र होता है बच्चों, उन्हें बोला जाता है संकेंद्रीय। ठीक है, तो भाई साहब ये दोनों वृत्त क्या है? संकेंद्रीय। इसमें आपको त्रिज्या दी गई है, कौन सी? बड़े वाले वृत्त की, जो बड़ा वाला वृत्त है बाहर वाला, उसके 5 सेंटीमीटर, छोटे वाले वृत्त की 3 सेंटीमीटर। ठीक है, अब ये कह रहा है कि भाई साहब एक जीवा है जो कि बड़े वाले वृत्त की तो जीवा है और छोटे वाले वृत्त की भैया सिंपल सी बात है स्पर्श रेखा है, क्योंकि यही बोला गया है। तो ये मान लो बिंदु हो गया P, जहां पर यह स्पर्श कर रही है, बिंदु P। ठीक, हमसे कह रहा है कि ये मान लो स्पर्श रेखा है A B और छोटे वृत्त को ये बिंदु P पर स्पर्श कर रही है। हमसे क्या कह रहा है कि भाई साहब एक काम करो, इस ए बी की जो ऐसी स्पर्श रेखा है जो बड़े वृत्त की जीवा है और छोटे वृत्त की क्या है, स्पर्श रेखा है, इसकी लंबाई निकाल के दे दो, बस हमें इतना चाहिए। ठीक है, अब यहां पर देखो बच्चों, आपका मैं एक कॉन्सेप्ट लगाऊंगा। ठीक है, देखो आप सबसे पहली चीज क्या लिखोगे, आप सबसे पहली चीज ये लिखोगे कि भैया आपका स्पर्श रेखा को वृत्त के केंद्र से मिला दिया, स्पर्श बिंदु से। तो आप लोग ऑलरेडी जानते हो क्या कि भाई हमने अभी थोड़ी देर पहले प्रमेय पढ़ी थी कि वृत्त की जो स्पर्श रेखा है और वृत्त की जो स्पर्श, जो त्रिज्या होती है वो स्पर्श बिंदु पर 90 डिग्री का कोण बनाती है, ठीक है, वो स्पर्श बिंदु पर 90 डिग्री का कोण बनाती है, है ना। तो आपका यहां पर यह सिद्ध हो गया कि ओपी जो है वो एबी पर लंब है, ठीक है। एबी क्या है? बड़े वाले वृत्त की जीवा है। एबी क्या है? बड़े वाले वृत्त की जीवा है। तो क्लास नाइन्थ में एक प्रमेय पढ़ी होगी आप लोगों ने, ठीक है, नहीं पढ़ी तो मैं रिवाइज करा देता हूं, वैसे तो पढ़ी है 110%, मैं रिवाइज करा रहा हूं। क्या कि वृत्त के केंद्र से जीवा पर खींचा गया लंब उस जीवा को समद्विभाजित करता है। मैं लिखवा भी दूंगा ये, ठीक है। तो सबसे पहले तो आप क्या लिखोगे, सबसे पहले आप लिखोगे कि माना, यह प्रश्न बहुत ध्यान से देख लेना, इंपॉर्टेंट है और कई बार पूछा जाता है। माना ए बी बड़े वृत्त की जीवा है, बड़े वृत्त की जीवा है, वह वह छोटे वृत्त को, छोटे वृत्त को P पर स्पर्श, P पर स्पर्श करती है, ठीक है, करती है। अब हमारे पास क्या आएगा, सबसे पहले हमारे पास आएगा कोण OPA, ठीक है, बराबर होगा किसके, आपका कोण OPA बराबर होगा 90 डिग्री के। रीजन क्या है भाई, आपको पता है कि वृत्त की स्पर्श रेखा और त्रिज्या जो होती है वो स्पर्श बिंदु पर लंबवत होती है, ठीक है। अब दूसरी चीज, अब हम लिखेंगे चूंकि यहां से हमें यह पता लग गया कि ओपी और एबी के बीच में जो ये लंब है, तो यानी कि ओपी क्या है, एबी पर लंब है। जो ये ओपी है वो एबी पर लंब है क्योंकि 90 डिग्री का कोण बन रहा है, सिंपल सी बात है। तो आप कहोगे चूंकि आपके पास आएगा क्या, चूंकि ओपी लंब है एबी पर, अतः हमारे पास हो जाएगा एपी बराबर पीबी के। Any specific reason? Yes, we have an specific reason. क्या रीजन है भैया, कारण क्या है, क्योंकि वृत्त के केंद्र से, क्लास नाइन्थ की प्रमेय है ये, वृत्त के केंद्र से जीवा पर लंब, जीवा पर लंब, जीवा को क्या करता है? जीवा को समद्विभाजित करता है। क्या करता है भाई? समद्विभाजित करता है। सिंपल सी बात है बेटा। तो अगर ये समद्विभाजित कर रहा है तो इसी वजह से एपी बराबर हो गई पीबी के। ठीक है, अब बच्चों तुम्हारा सारा काम हो गया। तुम खुद देखो ओपी क्या है, ओपी क्या है तुम्हारे छोटे वाले वृत्त की त्रिज्या, यानी कि ये हो गई तुम्हारी तीन। ओपी क्या है बेटा तुम्हारे छोटे वाले वृत्त की त्रिज्या, तो ये हो गई तीन, है ना, तो ये है हमारी तीन सेंटीमीटर। यही तो बोला उन्होंने, छोटे वाले वृत्त की त्रिज्या। ओपी क्या है? केंद्र से छोटे वाले वृत्त की परिधि तक की दूरी, यानी कि तीन सेंटीमीटर। और तुम्हारा ये हो गई क्या, ओ ए हो गई तुम्हारे बड़े वाले वृत्त की त्रिज्या, तो बड़े वाले वृत्त की त्रिज्या कितनी है? पांच। ठीक है, तुम जानते हो पहले ही कि ये क्या है, ये है तुम्हारा समकोण, कोण ओपी है तुम्हारा समकोण है। ठीक है, समकोण त्रिभुज की तुम्हें दो भुजाएं पता है, तीसरी नहीं निकाली जा सकती, सीधा सीधा पाइथागोरस प्रमेय लग रही है, लगा दो भाई। देखो समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज ओपीए में क्या कर दोगे बच्चों तुम, अपना 90 डिग्री के सामने वाली भुजा यानी कि कर्ण, जो कि हमारी ओ ए, ओ ए का वर्ग अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर हो जाएगा ओ पी का वर्ग प्लस किसके, ए पी का वर्ग। खत्म बात। ओ ए क्या है हमारी बड़े वाले वृत्त की त्रिज्या, जो कि है पांच सेंटीमीटर, तो ये हो गया पांच का वर्ग। ओ पी क्या है, छोटे वाले वृत्त की त्रिज्या, जो कि है तीन सेंटीमीटर, तो तीन का वर्ग, और ए पी का वर्ग, क्योंकि ए पी का मान तो हमें निकालना है, तो ये हो गया पच्चीस, नौ का तीन का वर्ग करेंगे नौ आ जाएगा, और प्लस नौ इधर आकर हो गया माइनस नौ, बराबर ए पी का वर्ग। तो हमारे पास ए पी क्या आ गई, एपी बराबर आ जाएगा बच्चों वर्गमूल के अंदर 25 माइनस नौ यानी कि 16, तो एपी बराबर आ गया हमारा चार सेंटीमीटर। भैया ये लो, ये आ गया एपी का मान, ये आ गया एपी का मान। अब आपका चूंकि एपी बराबर है किसके, चूंकि एपी बराबर है बीपी के, तो यानी कि आपका बीपी का मान भी हो गया चार सेंटीमीटर। तो आपको क्या निकालनी थी, उस वृत्त की जीवा की लंबाई, जो कि हमारी क्या है, छोटे वृत्त पर स्पर्श रेखा, यानी कि आपको एबी की लंबाई निकालनी थी। तो एबी बराबर कितना हो जाएगा, अतः हमारे पास क्या आ गया, ए बी बराबर हो जाएगा हमारा A P plus P B. तो ए पी का मान कितना है, ए पी का मान भी हमारा कितना है चार, पीबी का मान भी हमारा चार, तो ए बी बराबर आ गया बच्चों हमारा आठ सेंटीमीटर। और इसके साथ हमारा ये सवाल यहीं पर कंप्लीट हो जाता है। ठीक है, हमारा ये सवाल यहीं पर कंप्लीट हो जाता है। किसी भी बच्चे को इस क्वेश्चन में कोई दिक्कत है? देखो यार, इतना काम तो तुम्हें करना पड़ेगा कि तुम्हें एपी बराबर पीबी दिखाना पड़ेगा, नहीं तो तुम क्या करो, अपना पहले त्रिभुज ओ ए ओ ए पी के लिए निकालो एपी का मान, फिर दूसरा त्रिभुज बनाओ ओ पी बी, उसके लिए निकालो पीबी का मान। दोनों के मान तब भी सेम आने हैं, तब भी सेम आने हैं, ठीक है, क्योंकि सीधी सी बात है, चीजें थोड़ी ना बदल जाएंगी। अब ये है फैक्ट तो है फैक्ट कि भैया एपी बराबर पीबी होगा। तुम चाहे इसे निकाल के दिखाओ, चाहे तो भैया तुम अपनी पुरानी प्रमेयों का इस्तेमाल कर लो जो कि तुमने पढ़ रखी हैं। जैसे कि मैंने यहां पर तुम्हारी क्लास नाइन्थ की प्रमेय का इस्तेमाल कर दिया कि वृत्त के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है, क्लास नाइन्थ की प्रमेय है ये, कर दिया इस्तेमाल, हो गया काम। ठीक है, चलो अगले सवाल पर आ जाओ। क्या कह रहा है अगला सवाल? कह रहा है कि भैया वृत्त की जीवा ए बी वृत्त के केंद्र पर साठ डिग्री का कोण बनाती है। तो भैया ये मान लो ये है वृत्त की जीवा ए बी, ए बी, ये वृत्त के केंद्र पर साठ डिग्री का कोण बना रही है। ये मान लो ये है वृत्त का केंद्र ओ, ये साठ डिग्री का कोण है। क्या कह रहा है बच्चों कि तो ए और बी बिंदुओं पर खींची गई स्पर्श रेखाओं के बीच का कोण होगा। तो मान लो यहां पर कोई बिंदु है हमारा, कौन सा, यहां पर कोई बिंदु है हमारा बिंदु P, जो कि A और B स्पर्श रेखा खींच रहा है। तो ये जो दो स्पर्श रेखाएं हैं, कौन सी आपकी पी ए और पीबी, इनके बीच का कोण पूछ रहा है कि ये वाला कोण कितना होगा, कोण ए पी बी। तुम्हें अब चित्र देख के याद आ गया होगा कि ऐसा सवाल तो तुम ऑलरेडी कर चुके हो, ये तो बहुत आसान है। क्यों? क्योंकि तुम्हें पता है कि स्पर्श बिंदु पर तुम्हारी वृत्त की त्रिज्या ओ ए और स्पर्श रेखा पी ए क्या होंगी, नब्बे डिग्री पर होंगी, तो ये नब्बे डिग्री है। सेम तुम्हारा स्पर्श रेखा ओ कौन सी पीबी और त्रिज्या ओ बी तुम्हारा ये भी नब्बे डिग्री होंगी। चतुर्भुज के तुम्हें चार कोण में से तीन पता है, चौथा निकाल लो, ये तो बहुत आसान है। तुम्हारा कोण ए ओ बी प्लस कोण पी ए ओ प्लस कोण पी बी ओ प्लस कोण ए पी बी बराबर हो गया चारों कोणों का योग 360 डिग्री के। यह आ गया हमारा कितना, ए ओ बी का मान है 60 डिग्री, पी ए ओ क्या हो जाएगा आपका 90 डिग्री, क्योंकि क्या है आपका ए ओ और पी ए जो स्पर्श रेखा और त्रिज्या है वो क्या बनाएंगी, वो होंगी तुम्हारी समकोण।
सेम पीबीओ भी हो गया 90 डिग्री, कोण एपीबी का मान तुम्हें निकालना है, ये बराबर आ गया 360 डिग्री के। अपने पास कितना हो गया 90 डिग्री 90 डिग्री 180 डिग्री 180 डिग्री और 60 डिग्री 240, 240 इधर जाकर माइनस हो जाएगा, तो कोण एपीबी, कोण एपीबी कितना आ जाएगा बच्चों ये 360 डिग्री माइनस 240 डिग्री, तो यह आ गया हमारा कोण एपीबी बराबर कितना 120 डिग्री के। तो कोण एपीबी का मान हो गया 120 डिग्री और यही हमारे इस सवाल का आंसर हो जाएगा। ठीक है बेटा, किसी को कोई दिक्कत है इसमें? किसी भी बच्चे को इसमें कोई दिक्कत है बताओ? क्लियर है बेटा? चलो भाई समझ में आ गया सबको, ये क्वेश्चन भी हो गया, आसान सा था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक बिंदु ए से जो कि वृत्त के केंद्र ओ से 5 सेंटीमीटर की दूरी पर है, ये वृत्त का केंद्र हो गया ओ, ये इससे 5 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित बिंदु ए। ठीक है, क्या कह रहा है कि वृत्त पर एक स्पर्श रेखा ए टी जिसकी लंबाई है 3 सेंटीमीटर, तो ये स्पर्श रेखा हो गई 3 सेंटीमीटर की, ए टी यह 3 सेंटीमीटर। ठीक, तो कह रहा है ओ टी ज्ञात करो, ओ टी ज्ञात करो यानी कि वृत्त की त्रिज्या। यार अब ये कोई करने वाला सवाल रह गया है? सोच के बताओ तुम खुद, क्या ये कोई करने वाला सवाल रह गया है? बताओ सोच के खुद, जरा दिमाग लगाओ थोड़ा और मुझे सोच के बताओ कि सर हाँ ये करने वाला सवाल है, मुझे तो नहीं लगता। क्योंकि क्यों भाई, एक बात बताओ, कोण ओ टी ए 90 डिग्री होगा या नहीं होगा? स्पर्श बिंदु पर स्पर्श रेखा और त्रिज्या 90 डिग्री का कोण बनाती है, तो कोण ओ टी ए बराबर होगा 90 डिग्री के, रीजन तुम जानते हो। अतः हमारे पास क्या आ गया, त्रिभुज ओ टी ए एक क्या होगा, समकोण त्रिभुज होगा, समकोण त्रिभुज है। ठीक है, और अगर भाई साहब ये समकोण त्रिभुज है तो तुम जानते हो समकोण त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय लग जाती है। 90 डिग्री के सामने वाली भुजा कर्ण का वर्ग यानी कि ओ ए का वर्ग अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर हो जाएगा, ए टी का वर्ग और तुम्हारा प्लस ओ टी का वर्ग जो कि वृत्त की त्रिज्या है। ठीक है, तो ओ ए हमारा कितना है 5, तो 5 का वर्ग, ए टी का मान कितना है तीन तीन का वर्ग ओटी हमें निकालना है। तो पाँच का वर्ग हो गया पच्चीस, तीन का वर्ग करेंगे नौ, प्लस का नौ इधर आकर हो गया माइनस, और ओटी का वर्ग। हमारे पास क्या निकल कर आ जाएगा? ओटी बराबर आ गया पच्चीस माइनस नौ कितना? सोलह। तो स्क्वायर रूट सोलह, इसे बाहर निकालेंगे चार सेंटीमीटर। ये लो बच्चों, ये हो गई तुम्हारे वृत्त की त्रिज्या। खत्म बात। इतना इजी क्वेश्चन था ये। क्लियर है भाई? आ गया सबको समझ में? आगे बढ़ा जाए। चलो, अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि यदि दो वृत्त एक केंद्रीय हो, यानी कि ये वही है संकेंद्रीय, ठीक है? तो भैया दो वृत्त तुम्हारे संकेंद्रीय हैं, मान लो ये हो गया वृत्त का केंद्र ओ, जो कि दोनों ही वृत्तों का केंद्र है, तो सिद्ध करे कि बड़े वृत्त की एक जीवा जो छोटे वृत्त को स्पर्श रेखा है, अपने स्पर्श बिंदु पर समद्विभाजित होती है। यानी कि देखो, इस सवाल में तुम्हें सिद्ध करने को आ गया वो जो हमने पिछली बार करा था ना काम, वो यहाँ पर सिद्ध करने को आ गया। ए बी, आपको सिद्ध करना है कि अगर ये पी बिंदु पर स्पर्श रेखा है, ये बड़े वृत्त की जीवा ए बी छोटे वृत्त के लिए पी बिंदु पर स्पर्श रेखा है, तो आपको सिद्ध करना है कि ए पी बराबर होगा पी बी के। ठीक है, कैसे सिद्ध होगा बच्चों? देखो यहाँ पर तुम क्या करोगे, आप ओ पी को मिला दो, ठीक है, और इसके अलावा अपना ओ ए और ओ बी को मिला दो, ठीक है। तो तुम्हारे पास दो त्रिभुज तैयार हो गए, तुम्हारे पास दो त्रिभुज तैयार हो गए। तुम सबसे पहली चीज क्या लिखोगे? तुम सबसे पहली चीज छुटते ही लिखोगे क्या कि तुम्हारा कोण ओ पी ए और ओ पी बी दोनों नब्बे डिग्री हैं, क्योंकि भैया देखो क्या है, ओपी वृत्त की त्रिज्या है और एबी क्या है, इस छोटे वाले वृत्त की स्पर्श रेखा है। तो स्पर्श बिंदु पर जो त्रिज्या और स्पर्श रेखा होती है वो नब्बे डिग्री का कोण बनाती है, ठीक है। तो भैया कोण ओपीए और कोण ओपीबी दोनों समकोण हो गए। इसके अलावा यहाँ पर आपका ए बी बराबर आ जाएगा किसके, ओबी के, ओ ए बराबर हो जाएगा ओबी के, क्योंकि दोनों वृत्त की त्रिज्या है, और ओपी बराबर हो गया ओपी के। तो भाई एक त्रिभुज, एक समकोण त्रिभुज में उसका कर्ण और एक भुजा दूसरे समकोण त्रिभुज के कर्ण और एक भुजा के बराबर सिद्ध हो गई। आरएचएस सर्वांग समता कसौटी लग गई। जैसे ही आरएचएस कसौटी लग गई, क्या कह दोगे, तुम्हारे दोनों त्रिभुज आपस में सर्वांग सम है, यानी कि एपी बराबर है पीबी के। यानी कि बच्चों हमारा स्पर्श बिंदु पर जो बड़े वृत्त की जीवा है वो क्या होती है, समद्विभाजित होती है। खत्म बात करो भाई। देखो तुम लिखोगे, पहले तो ये सारी चीजें तुम्हें लिखनी पड़ेंगी। माना केंद्र ओ वाले बड़े वृत्त की जीवा ए बी छोटे वृत्त को P बिंदु पर क्या करती है? P बिंदु पर प्रतिच्छेद प्रतिच्छेद करती है। तो अगर ये P बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रही है बच्चों, तब सबसे पहले तो हमें सिद्ध क्या करना है? सबसे पहले तो हमें सिद्ध क्या करना है? तो देखो भाई, सिद्ध करना है, सिद्ध करना है। क्या सिद्ध करना है भाई? हम लोगों को यह सिद्ध करना है मेरे लाल कि हमारा क्या आ जाए, हमारा एपी बराबर हो जाए पीबी के, एपी बराबर हो पीबी के, ठीक है। तो हम ले लेंगे हमारे दोनों त्रिभुज, त्रिभुज OPA व त्रिभुज OPB में। सबसे पहले कोण OPA बराबर है कोण OPB के। पूछना मत क्यों, क्योंकि ऑलरेडी 50 बार बता चुका हूं, दोनों के दोनों 90 डिग्री के होंगे। क्योंकि भैया देखो OP क्या है? वृत्त की त्रिज्या, और तुम्हारा AP क्या है? स्पर्श रेखा। तो वृत्त की त्रिज्या और स्पर्श रेखा स्पर्श बिंदु पर 90 डिग्री का कोण बनाती है, लंबवत होती है, पहली प्रमेय पढ़ी थी। सेम OP क्या है? त्रिज्या, और PB क्या है? वृत्त की स्पर्श रेखा। तो त्रिज्या और स्पर्श रेखा स्पर्श बिंदु पर 90 डिग्री का कोण बनाती है, दोनों 90 डिग्री का कोण बना रहे हैं, बात खत्म, ठीक है। इसके अलावा OA बराबर है OB के, रीजन आपका त्रिज्याएं हैं ये दोनों वृत्त की, ठीक है। और तीसरा OP बराबर है OP के, दोनों की दोनों उभयनिष्ठ भुजा हैं, दोनों की दोनों उभयनिष्ठ भुजा हैं। तो सिंपल सी बात है बच्चों, यहां पर क्या हो गया, आपके दो समकोण त्रिभुजों के कर्ण और भुजा बराबर हैं, तो यानी कि हमारी लग गई आरएचएस कसौटी। तो आरएचएस कसौटी से अपने पास क्या निकल कर आ जाएगा, आरएचएस कसौटी से अपने पास निकल कर आ जाएगा सिंपल क्या मेरे लाल, कि त्रिभुज OPA सर्वांगसम होगा त्रिभुज OPB के, यानी कि आपका CPCT से हम क्या लिख सकते हैं कि हमारा PA बराबर होगा PB के। यानी कि बच्चों इसके बाद तुम पूरा का पूरा स्टेटमेंट लिख दोगे यही वाला कि बड़े वृत्त की जीवा जो कि छोटे वृत्त की स्पर्श रेखा है वह स्पर्श बिंदु पर समद्विभाजित होती है, हेंस प्रूव्ड, ठीक है, हेंस प्रूव्ड। क्लियर हो गई बात, समझ गए सब, आ गया अच्छे समझ में? किसी को कोई दिक्कत है इसमें? जल्दी से बताओ बेटा, किसी भी बच्चे को कोई दिक्कत है इसमें?
किसी बच्चे को कोई दिक्कत है भाई इसमें, बताओ जल्दी से। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। यह कह रहा है यदि दी गई आकृति में पी ए और पी बी दो स्पर्श रेखाएं हैं केंद्र ओ वाले वृत्त पर, कि कोण ए पी ओ, कोण ए पी ओ ये वाला कोण है 40 डिग्री, तो कोण ओ ए बी ज्ञात करो। कौन सा कोण? कोण ओ ए बी ज्ञात करो। ये कोण निकालना है भाई हमें, कैसे निकाल सकते हैं? है कोई तरीका? क्या अपने पास कोई तरीका है? तरीका तो है भाई निकालने का, इंतजाम तो है अपने पास। क्या? देखो तुम जानते हो कि यहां पर O आपका पी ए बराबर होगा पीबी के, तुम्हारा पी ए बराबर होगा पीबी के। क्यों? दोनों वृत्त की स्पर्श रेखाएं हैं। क्या है भाई? दोनों वृत्त की स्पर्श रेखाएं बराबर लंबाई की होंगी। बहुत बढ़िया, बेहतरीन चीज, मान ली तुम्हारी बात। अब इसके बाद लेकिन दिक्कत क्या आएगी, देखो तुम जैसे ये लिखोगे तुम्हें यहां से क्या मिल जाएगा, तुम्हें मान निकालना पड़ेगा कोण पी ए बी का, इस वाले कोण का, ताकि तुम जानते हो कि ओ ए और पी ए क्या है, स्पर्श रेखा और त्रिज्या है, जो कि स्पर्श बिंदु पर होंगी लंबवत, यानी कि ये होगा 90 डिग्री का कोण। तो अगर तुम्हें ये मिल गया तो तुम आराम से ये निकाल सकते हो, जो कि तुम्हारा आंसर होगा। ठीक है, पर इसके लिए तुम्हें ये वाला कोण पूरा चाहिए, जिसमें से तुम्हें केवल ये पता है। तो ये पूरा कोण कैसे निकालेंगे भैया? इसके लिए पहले तुम्हें त्रिभुज ए पी ओ और बी पी ओ को सर्वांगसम दिखाना पड़ेगा, ताकि तुम लिख सको कि कोण ए पी ओ और कोण बी पी ओ बराबर हैं। तुम्हें ए पी ओ का मान पता है, तो ये 40 डिग्री है तो ये भी 40 डिग्री हो जाएगा, तब जाकर तुम्हारा काम होगा पूरा। कैसे करेंगे देखो भाई, सबसे पहले तुम लिखोगे त्रिभुज ए पी ओ व त्रिभुज बी पी ओ में, ध्यान से देखना जरा, कोण ए पी ओ बराबर है कोण बी पी ओ के, ये तो लेकर आना है हमें। सबसे पहले तुम्हें पता है कि ए पी बराबर होगा किसके, तुम्हारा पीबी के। ठीक है, ए पी बराबर होगा पीबी के, क्यों? वृत्त की दो स्पर्श रेखाएं हैं, बराबर होंगी, सीधी सी बात है। पीओ बराबर होगा पीओ के, उभयनिष्ठ भुजा।
ठीक है, और ए ओ बराबर होगा ओ बी के। तो भैया देखो यहां पर क्या लग गया, एक त्रिभुज की तीनों भुजा दूसरे त्रिभुज की तीनों भुजाओं के बराबर हैं, यानी कि एस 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 सर्वांग समता कसौटी से, सर्वांग समता कसौटी से अपने पास क्या आ गया मेरे लाल? देखो भैया सर्वांग समता कसौटी से यहां पर निकल कर आ गया हमारा कि हमारा त्रिभुज कौन सा, एपीओ, एपीओ क्या होगा हमारा, सर्वांगसम होगा त्रिभुज बीपीओ के। यानी कि बच्चों सीपीसीटी से क्या आ जाएगा, सीपीसीटी से अपने पास आ गया कोण एपीओ बराबर कोण बीपीओ के। तो इसका मतलब कोण बीपीओ का मान कितना हो गया, कोण बीपीओ बराबर हो गया हमारा 40 डिग्री के, ठीक है, 40 डिग्री के। तो हमारा कोण एपीबी कितना हो जाएगा, कोण एपीबी कितना हो जाएगा बच्चों, देखो ये हो जाएगा कोण एपीबी बराबर होगा हमारा कोण एपीओ प्लस कोण बीपीओ के। तो हमारे पास निकल कर आ गया कोण एपीबी बराबर 40 डिग्री प्लस 40 डिग्री यानी कि 80 डिग्री के। तो बेटा हमें जो ये पूरा कोण चाहिए था, ये पूरा कोण आ गया हमारा 80 डिग्री। अब तुम ऑलरेडी जानते हो कि पी ए बराबर होगा पीबी के, ठीक है। त्रिभुज की जब दो भुजाएं बराबर होती हैं तो क्या होता है बेटा, त्रिभुज पी ए बी में पी ए बराबर है पीबी के, है ना, तो उसके आमने सामने के कोण भी बराबर होंगे। कोण पी ए बी बराबर होगा कोण पी बी ए के, है ना। इसे हम मान लेते हैं एक्स के बराबर, ठीक। तो अपने पास क्या आ जाएगा, अपने पास निकल कर आ जाएगा त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, कोण एपीबी प्लस कोण पीएबी प्लस कोण पीबीए, तीनों को मिलाकर यह हमारा किसके 180 डिग्री के बराबर होता है त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, ठीक है। तो पीबी एपीबी का मान कितना है 80 डिग्री, पीएबी का मान और ए पीबीए का मान दोनों का मान है x, तो ये बराबर हो गया 180 डिग्री के। 80 डिग्री इधर जाएगा माइनस हो जाएगा, x और x हो गया हमारा 2x, तो 2x is equals to 180 degree minus 80 degree करेंगे 100 डिग्री, दो से डिवाइड कर दो, x बराबर आ गया 50 डिग्री के। तो बेटा देखो तुम्हारा ये कोण भी 50 डिग्री होगा, तुम्हारा ये कोण भी 50 डिग्री होगा, दोनों के दोनों 50 डिग्री आ गए। अब तुम्हें ओ ए बी निकालना था ना, कोण ओ ए बी कितना हो जाएगा बच्चों, देखो तुम्हारा कोण पी ए ओ बराबर होगा 90 डिग्री के, क्योंकि तुम्हारी पी ए और ओ ए, पी ए स्पर्श रेखा है और ओ ए क्या है तुम्हारी त्रिज्या है, जो कि स्पर्श बिंदु ए पर मिल रही है, तो दोनों के दोनों लंबवत होंगे, ठीक है। तो तुम्हारे पास आ गया कोण पी ए बी प्लस कोण ओ ए बी बराबर किसके, 90 डिग्री के, ठीक है। कोण पी ए बी का मान तुम ऑलरेडी निकाल चुके हो कितना, कोण पी ए बी का मान तुम ऑलरेडी निकाल चुके हो 180 डिग्री, ठीक है। तो ये कितना आ गया, ये हो गया 180 डिग्री प्लस कोण ओ ए बी बराबर 90 डिग्री के। सॉरी, ये मान तुमने निकाला है कितना, ये मान निकाला है तुमने 50 डिग्री के बराबर, 50 डिग्री ये रहा, ये 50 डिग्री, ये इधर जाएगा माइनस हो जाएगा, तो कोण ओ ए बी बराबर 90 डिग्री माइनस 50 डिग्री, तो हमारे पास आ गया कोण ओ ए बी का मान कितना निकल कर हमारा 40 डिग्री। ये लो बच्चों, ये हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो गया, ठीक है। और हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, ऑप्शन नंबर ए 40 डिग्री। बेटा ये देखो, ये जो क्वेश्चन है ना, ये कभी भी ऑप्शन में नहीं आएगा, मैंने ऑप्शनल में डाल दिया वो बात और है, लेकिन ये ऑप्शनल में नहीं आएगा, ये 3 मार्क्स का क्वेश्चन है, इससे कम में नहीं आ सकता, ठीक है। तो भाई इसके साथ अपना जो ये वाला सवाल है वो यहीं पर कंप्लीट होता है, और बालको हमारी जो आज की क्लास है वो भी यहीं पर कंप्लीट होती है, ठीक है। तो आज की क्लास में बच्चों मैंने तुम्हें Circle की जो दोनों थ्योरम्स थी वो अच्छे समझा दी, Circle के जो इंपॉर्टेंट पार्ट्स थे वो दोनों अच्छे समझा दिए, ठीक है। तो अब ये क्लास को हम यहीं पर एंड करते हैं। I hope तुम लोगों को आज की क्लास में मजा आया होगा, जो क्वेश्चन हमने करे उनमें मजा आया होगा। एक बार उनकी प्रैक्टिस कर लेना, बाकी प्रैक्टिस शीट में जो क्वेश्चन मिलेंगे उनकी प्रैक्टिस करना, वो भी बड़े प्यार से हो जाएंगे। मैं मिलता हूं तुम लोगों से सीधा तुम्हारी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए टेक केयर, टाटा और बाय बाय बच्चों।